हमारे शिव पुराण चैनल में आप सबका स्वागत है। देखिए, शिव पुराण में पहले शंकर जो शंकर जी और हमारी माता पार्वती गरुड़ पुराण उनके चरणों में बैठे हैं, गाय उनके साथ है, तो इनको दंड पर प्रणाम करें और इनके पैर छुएं। तो आपको शिव पुराण पढ़कर सुनाएंगे। उनका पहला अध्याय है शिव पुराण। इसमें बहुत अध्याय हैं, जहाँ जहाँ से हमारे शिव शिव जी और पार्वती ने जहाँ जहाँ लीलाएं की हैं उनका वर्णन किया है। तो आपको दोस्तों ये गरुड़ शिव पुराण हम मासम का पाठ पहला पढ़कर सुनाएंगे। दोस्तों अच्छा लगा हो तो लाइक करना। श्री शौनकादि जी ने पूछा, महाज्ञानी सूत जी, आप संपूर्ण सिद्धांतों के ज्ञाता हैं। प्रभु आप इस चैनल में आपको देखिए पहला हमारा श्री विष्णु पुराण महात्म्य। इसका अर्थ क्या होता है? भाबा विघ्नम दीनम माम समुद्र भावार्था कर्म ग्रहण हिता दसो अहम तब शंकरहा। शौनकादि जी साधन विषय तक प्रसन्न करने पर सूत जी उन्हें शिव पुराण की उत्कृष्ट महिमा सुन सुनाना है। इसीलिए शौनकादि जी ने कहा, पूछा महाज्ञानी सूत जी, आप संपूर्ण सिद्धांतों के ज्ञाता हैं। प्रभु मुझसे प्राणों को कथाओं के सार तत्व का विशेष रूप से वर्णन कीजिए। ज्ञान और वैराग सहित भक्ति से प्राप्त होने वाले विवेक की वृद्धि कैसे होती है? ज्ञान और वैराग भक्ति के दो बेटे थे, तो उनकी कथा इस बारे में आ रही है। ज्ञान वैराग भक्ति के दो बे, बे, बेटे हैं। साधु पुरुष जिस प्रकार अपने काम क्रोध आदि मानसिक विकारों का निवारण करते हैं, इस घोर कलकाल में जीव प्राय असुर स्वभाव के हो जाते हैं। तो उस जीव समुदाय को शुद्ध और देवी संपत्ति से बनाने के लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय क्या है? शौनकादि जी से सूत जी से पूछते हैं, बनाने सर्वश्रेष्ठ उपाय क्या है? आप सब इस समय मुझे ऐसा कोई शाश्वत साधन बताइए जो कल्याणकारी वस्तुओं में भी सबसे उत्कृष्ट परम कल मंगलकारी हो तथा पवित्र करने वाले उपायों से भी सर्वोत्तम पवित्र कारक जब उपाय हो तो तात बताइए। वह साधन ऐसा है जिसके अनुष्ठान में शीघ्र ही अंतःकरण की विशेष शुद्धि हो जाए, उसमें निर्मम चित्त वाले पुरुष को सदा के लिए शिव की प्राप्ति हो। सूत जी ने कहा, मुनि श्रेष्ठ तुम भव्य हो, क्योंकि तुम्हारे हृदय में पुराण कथा सुनने का विशेष प्रेम और लालसा है। इसलिए मैं शुद्ध बुद्धि के विचार कर तुमसे परम उत्तम शास्त्र का वर्णन करता हूँ। बस वह संपूर्ण शास्त्रों में करने वाला भगवान शिव संतुष्टि के लिए भी कानों में इसलिए रसा में अमृत स्वरूप तथा दिव्यरूप है। तुम इसे श्रवण करो और सुनो। मुनि, वह परम उत्तम शास्त्र है शिव पुराण, जिसका पूर्व काल में भगवान शिव ने ही प्रवचन किया था, यह सुनाया था। वह काल रूपी सर में प्राप्त होने वाले भगवान त्रास का विनाश करने वाला उत्तम साधन है। गुरुदेव व्यास ने सनत कुमार मुनि जी का उपदेश पाकर बड़े आदर से संक्षेप में ही उस पुराण का प्रतिपादन किया है। इस पुराण के प्रणय का उद्देश्य यही है कि कलयुग में उत्पन्न होने वाले मनुष्य के परम हित का साधन है। यानी परम हित साधन का अर्थ क्या है कि मतलब इसको हम पढ़ें तो हमारी जो इसे पढ़कर मुक्ति होगी और पूरे देश का कल्याण होगा। आ, और सूर्य और सोनकादि जी की इसमें कथा है। और आपको दोस्तों अच्छी लगी हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बटन क्लिक भी कर सकते हैं। अगर गलत पढ़ी हो तो कमेंट करना, सही पढ़ी हो तो तो भी कमेंट करना दोस्तों। और अच्छी कथा आपको शिव पुराण आगे की कथा कल को सुनाई। और शिव पुराण भगवान की।